Hello friends, welcome to DCS Learning. So friends, you know that India का मानसून जो होता है उसमें South west मानसून जो होता है वो सबसे ज़्यादा इम्पैक्टफुल और सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। तो इस वीडियो में हम लोग South west मानसून के बारे में पूरा डिटेल्स में समझेंगे। अब तक हम लोगों ने South west मानसून के बारे में ऑलरेडी सब कुछ समझ चुके हैं। इस वीडियो में एक समर, समरी रहेगा, पूरा पूरा डिटेल समरी रहेगा, पूरा डिटेल्स में सब कुछ कैसे होता है, क्यों होता है, क्या क्या ब्रांच है, पूरा डिटेल्स में सब कुछ को समझेंगे। So this will be the thirty five, thirty fifth part of our Indian monsoon series. अगर आप लोगों ने पिछले videos को नहीं देखा है तो playlists में जाके उनको देख सकते हैं। Now let's start. देखिए, ये जो South west मानसून होता है, this monsoon wind, it has two branch, main branch. देखिए इस फिगर में आप इसको देख के समझ सकते हैं कि South west मानसून जब आता है इंडिया में एंटर करता है तो इसके दो ब्रांच बन जाते हैं, एक Arabian sea branch होता है और दूसरा Bay of Bengal branch होता है। उसको हम यहाँ पे डिटेल्स में पहले समझ लेते हैं। Arabian sea branch को सबसे पहले समझते हैं। देखिए यहाँ पे the monsoon wind beyond South Kerala progress in the form of two branch. जो साउथ केरला से जो मानसून यहाँ पे आगे बढ़ता है, यहाँ पे देखिए साउथ केरला से वो मानसून दो ब्रांच में डिवाइड कर जाता है, एक Arabian sea branch और दूसरा यहाँ पे आपका Bay of Bengal branch होता है। तो इसीलिए, uh, that is converted to two branch, Arabian Sea and Bay, Bay of Bengal branch. पहले हम लोग तो जब मानसून विंड साउथ केरला के बियॉन्ड प्रोग्रेस करता है तब वो दो ब्रांच में डिवाइड हो जाता है और ये दोनों ब्रांच जो कि Arabian sea और Bay of Bengal branch हैं, दोनों मर्ज करते हैं with each other mostly around Delhi. Delhi के अराउंड वो, अ, मतलब एक दूसरे के साथ मर्ज करते हैं to form a single current. अब दोनों मिलके एक सिंगल करंट बना देते हैं। Both the branches reach Delhi more और less at the same time, more और लेस सेम टाइम में वो लोग पहुंचते हैं और फिर मर्ज करते हैं और एक करंट की तरह फ्लो करते हैं। The combined current gradually extends to west Uttar Pradesh, Haryana, Punjab. जो कंबाइंड करंट होता है वो वेस्ट ऑफ उत्तर प्रदेश, देखिए यहाँ से Arabian sea branch गया, यहाँ से आपका ऐसे ऐसे करके, आ, Bay, Bay of Bengal branch जाता है और फिर, फिर आपको पता है वो आगे क्या होता है, ईस्ट से लेके वेस्ट की तरफ मूव करता है। इस फिगर में आप इसको डिटेल में समझ सकते हैं। देखिए पहले Arabian sea branch यहाँ से ऐसे गया, दिल्ली के आसपास पहुंचा, फिर ये जो Bay of Bengal branch है ये भी यहाँ से ऐसे जाता है और यहाँ पे डिफरेंट प्लेट्यूज और जो पूर्वांचल वगैरह है, माउंटेन्स, हिल्स, उसके वजह से वो ऐसे यहाँ पे ईस्ट, ईस्ट से वेस्ट के साइड में, वेस्ट के साइड में डिफ्लेक्ट हो जाता है और फिर बाद में दोनों यहाँ पे मोर और लेस सेम टाइम में Arabian sea branch और Bay of Bengal branch एक दूसरे से मिलते हैं। सो बाय द, हाँ, अब मिलने के बाद क्या होता है, दोनों जब मिल जाते हैं फिर वो धीरे धीरे करके वेस्ट ऑफ उत्तर प्रदेश से पंजाब, हरियाणा ऐसे करके वो आगे बढ़ता है।
राजस्थान को भी फाइनली पहुंचता है और धीरे धीरे करके हिमाचल प्रदेश और कश्मीर में भी ये इसका विंड जो है उसका करंट जो है वो फ्लो होता है। By the end of June the monsoon is usually establish over most of the part of the country. आपको पता है वो मानसून जो है वो सबसे पहले मई में पहुंचता है अंडमान निकोबार में, लेकिन वो मेन लैंड नहीं है। मेन लैंड में पहुंचते पहुंचते फर्स्ट जून हो जाता है और जो कि केरला में सबसे पहली बार पहुंचता है, और बाकी सारे पार्ट्स में जून एंड ऑफ जून होते होते पूरा ऑल ओवर द इंडिया में मानसून का विंड्स पहुंच जाता है और रेनफॉल होना स्टार्ट होता है। By the mid July the monsoon extends into Kashmir, most part of country में पहुंच गया। अब कश्मीर में पहुंचते पहुंचते लेकिन वो मिड जुलाई हो जाता है and the remaining part of the country में भी मिड जुलाई में पहुंचता है। देखिए जून में हर जगह नहीं पहुंचा था, जून में मोस्ट ऑफ द पार्ट के, के, के तरफ पहुंचता है और वहाँ पे रेनफॉल कराता है, लेकिन कश्मीर और रेस्ट ऑफ द पार्ट के पास मिड जुलाई में पहुंचता है। And by this time it reaches Kashmir, it's at most of it moisture. Kashmir पहुंचते पहुंचते इसका मॉइस्चर खत्म हो जाता है, इसीलिए कश्मीर में रेनफॉल नहीं होता और हमको वहाँ पे कोल्ड डेजर्ट देखने के लिए मिलता है। और वेस्टर्न नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट में जो राजस्थान है, वेस्टर्न एरिया, वेस्टर्न राजस्थान, वहाँ पे भी थर्ड डेजर्ट हमको देखने के लिए मिलता है, क्योंकि वहाँ तक पहुँचते पहुँचते मॉइस्चर इसके पास नहीं बचता। Then Arabian Sea branch gradually advance northward, it reaches Mumbai by tenth June. Tenth June होते होते वो Arabian sea branch जो है वो नॉर्थवर्ड जाके मुंबई में पहुंच जाता है। अब देखिए आगे हम लोग देखते हैं Arabian sea branch जो है दैट इज मोर पावरफुल होता है। क्यों? इसका कुछ रीजन से हम समझ लेते हैं। Arabian sea branch जो होता है, होता है वो Bay of Bengal branch से ज़्यादा पावरफुल होने का कुछ रीजन है। पहला रीजन है Arabian Sea is larger than Bay of Bengal. Arabian Sea Bay of Bengal से लार्जर होता है, इसीलिए उसका इम्पैक्ट ज़्यादा होता है। Second, entire Arabian Sea current advance towards India. जितने भी करंट अरबियन सी से आते हैं वो सब कुछ इंडिया की तरफ पहुंचते हैं, लेकिन Bay of Bengal का कुछ ही पार्ट्स इंडिया को एंटर करता है, बाकी पार्ट वो म्यांमार, थाईलैंड और मलेशिया पहुंच जाता है। इस फिगर में आप इसको देख के समझिए। अरबियन देखिए South west मानसून का फ्लो जो होता है वो ऐसे होता है, यहाँ से इस तरफ होता है। तो अरबियन सी का जितना भी ब्रांच होता है वो सब कुछ इंडिया में एंटर करता है, whereas Bay of Bengal branch वो ऐसे फ्लो होने के कारण मलेशिया, थाईलैंड यहाँ पे चला जाता है, म्यांमार वगैरह में चला जाता है, इसीलिए Arabian sea branch ज़्यादा इम्पैक्टफुल या पावरफुल होता है। तो ये दो रीजन के कारण Arabian sea branch ज़्यादा पावरफुल होता है। अब Bay of Bengal branch को देखिए, Bay of Bengal branch spread rather rapidly more over most of the Assam. Most of the Assam, Assam में वो स्प्रेड करता है। Normal date of its arrival at Kolkata is seven June. Seven June को कोलकाता में वो अराइव करता है। Then on reaching the foothill of Himalaya the Bay of Bengal branch is deflected westward. आप, आप हम लोगों ने अभी डिस्कस किया था कि जब वो हिमालय के फुटहिल में पहुंचता है वो वेस्टवर्ड डिफ्लेक्ट करता है, हिमालय से टकरा के वो ऐसे ईस्ट से वेस्ट की तरफ डिफ्लेक्ट हो जाता है और उस तरफ फ्लो होके फिर उत्तर प्रदेश में, फिर आपका हरियाणा, पंजाब और फिर राजस्थान में पहुंचता है। इन सब के बारे में हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं।
हिमालय एक एज एक बैरियर की तरह काम करता है and it then it advance up to Gangetic plain. Himalaya barrier से टकराने के बाद गंगेटिक प्लेन तक पहुँच जाता है। तो यहाँ पे हम लोगों ने Bay of Bengal branch और Arabian sea branch का बेसिक डिस्कस किए। अब हम लोग पूरा डिटेल्स में डिस्कस करते हैं कि ये सब जो Arabian sea branch का क्या क्या स्ट्रीम्स हैं, कहाँ कहाँ फ्लो होता है और Bay of Bengal का ब्रांच का डिफरेंस स्ट्रीम के बारे में पूरा डिटेल में डिस्कस करेंगे। पहले Arabian sea branch को देखते हैं। देखिए, Arabian Sea branch of south west monsoon is divided into three distinct stream. Arabian Sea branch का तीन डिस्टिंक्ट स्ट्रीम होता है जब वो मेनलैंड इंडिया के अंदर अराइव करता है। पहला वाला स्ट्रीम, स्ट्रीम जो होता है that strikes west coast of India. First stream strikes west coast of India, west coast of India को स्ट्राइक करता है and gives extremely heavy rainfall over 250 centimetre. Western part of Western Ghat में वो स्ट्राइक करता है परपेंडिकुलरली एंड वहाँ पे प्लेंटीफुल ओरोग्राफिक अपलिफ्ट होने के कारण बहुत ज़्यादा प्लेंटीफुल रेनफॉल आपको देखने के लिए मिलता है। इवन 400 से 500 सेंटीमीटर रेनफॉल भी आपको देखने के लिए मिलता है on the windward side of Western Ghat. Then rainfall is drastically reduced to about 30 to 50% only on the leeward side. इस फिगर में आप देख लीजिए, यहाँ पे वेस्टर्न घाट है, यहाँ पे डायरेक्टली पूरा परपेंडिकुलरली वो यहाँ पे वो इसके ऊपर, अ, मतलब कोलाइड हो रहा है। कोलाइड होने के बाद यहाँ पे क्या होता है, ये मानसून जो विंड है, मानसून विंड, वो ऊपर चला जाता है, ऊपर जाके ठंडा हो जाता है और कंडेंसेशन होके यहाँ पे बहुत ज़्यादा रेनफॉल कराता है। लेकिन ये इसका विंडवर्ड साइड है। उसके ऑपोजिट लीवर्ड साइड होता है। लीवर्ड साइड में जो होता है वो बहुत ही ज़्यादा कम रेनफॉल होता है। विंडवर्ड में 400-500 सेंटीमीटर रेनफॉल होने के टाइम में लीवर्ड साइड में सिर्फ 30 से लेके 40 सेंटीमीटर का रेनफॉल हमको देखने के लिए मिलता है। There is a narrow belt of marked aridity on the intermediate leeward side of the Western Ghat. एक नैरो बेल्ट होता है जहाँ पे एरिडिटी भी हमको देखने के लिए मिलता है, मतलब वहाँ पे हमको एक एरिड रीजन भी देखने के लिए मिलता है यहाँ, यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे बिल्कुल बहुत ज़्यादा कम रेनफॉल होने के कारण हमको एक, एक एरिडिटी का बेल्ट भी हमको देखने के लिए मिलता है, मतलब जो ड्राई एरिया, डेजर्ट जैसा एरिया हमको देखने के लिए मिलता है, desertic condition. Now but once it pass, जब ये वेस्टर्न घाट को पास करके चला जाता है, the air starts rising again. Pass होने के बाद एयर फिर से राइज करता है और the amount of rainfall increase further east. जब ये जो बेल्ट, ये जो स्ट्रीम है वो उस रीजन से इस रीजन से पास करके आगे जाता है, जब तक ये रहता है तो यहाँ पे रेनफॉल नहीं हो पाता है, क्योंकि यहाँ पे मॉइस्चर बियरिंग विंड्स रहते नहीं है, इस तरफ से सब कुछ वो विंड का, तो जब तक ये जो यहाँ पे मानसून विंड का फ्लो होता है तब तक यहाँ पे रेनफॉल नहीं हो पाता है। जब ये पास करके जाता है तो एयर आराम से ऊपर राइज कर सकता है और एयर का राइजिंग होने से कन्वेक्शनल करंट का फॉर्मेशन होता है, कन्वेक्शन सेल का फॉर्मेशन होता है और फिर वहाँ पे धीरे धीरे करके रेन जो है वो राइज करता है, मतलब इंक्रीज करता है toward the east. The second stream, देखिए यहाँ पे पहला स्ट्रीम को हम हम लोगों ने देखा जहाँ पे हम लोगों ने वेस्टर्न घाट का वेस्टर्न साइड मतलब विंडवर्ड साइड में ज़्यादा रेनफॉल होना और लीवर्ड साइड में कम रेनफॉल होना उनके बारे में समझा। सेकेंड स्ट्रीम जो होता है that enters Narmada Tapi trough. Narmada Tapi trough देखिए यहाँ पे इस रीजन पे आसपास आपका नर्मदा तापी ट्रॉ है, यहाँ पे वो क्या करता है, एंटर करता है सेकेंड स्ट्रीम। इसको हम समझते हैं। This is a narrow rift valley, okay, और ये सेंट्रल इंडिया में है और इसके थ्रू वो सेंट्रल इंडिया में पास करता है। तो नर्मदा तापी ट्रॉ सेंट्रल इंडिया में नहीं है, इनके थ्रू ये रिफ्ट वैली के थ्रू वो सेंट्रल इंडिया में एंटर करता है, ये जो साउथ वेस्ट मानसून होता है। It does not cause much rain near the coast due to the absence of major orographic obstacles. यहाँ पे कोई ओरोग्राफिक ऑब्स्टेकल नहीं है। देखिए यहाँ पे नर्मदा तापी का ट्रॉ है, यहाँ पे देखिए कोई भी मेजर ऑब्स्टेकल्स नहीं है, उसके वजह से यहाँ पे सफिशिएंट रेनफॉल नहीं कर पाता है। So some parts of central India receive rainfall from this stream. कुछ पार्ट जैसे कि नागपुर में यहाँ पे रेनफॉल होता है, लेकिन बाकी सब पार्ट में रेनफॉल नहीं कर पाता है क्योंकि ओरोग्राफिक ऑब्स्टेकल्स कुछ यहाँ पे नहीं है। तो ये सेकेंड स्ट्रीम था जो कि नर्मदा तापी ट्रॉ के ट्रॉ के थ्रू सेंट्रल इंडिया में घुसता है। थर्ड स्ट्रीम जो है that move parallel to Aravalli without causing much rainfall and consequently the whole Rajasthan is a desert area. देखिए यहाँ पे ये तीसरा स्ट्रीम है, पहला स्ट्रीम ये था, सेकंड स्ट्रीम ये, थर्ड स्ट्रीम ये, तीसरा स्ट्रीम जो है आर, जो वो अरावली के पैरेलली बिल्कुल चला जाता है, तो बिल्कुल पैरेलली जाने की वजह से वो ओरोग्राफिक अपलिफ्ट नहीं होता और उसके वजह से ये जो ये राजस्थान वाला पार्ट है वहाँ पे बिल्कुल रेनफॉल नहीं होता और ऑलमोस्ट होल राजस्थान जो है वो डेजर्टिक रहता है। तो ये तीसरा स्ट्रीम था। However, some orographic effect is occur on the southeastern edge of Aravalli. Southeastern Aravalli में थोड़ा सा orographic uplift हमको देखने के लिए मिलता है। एंड माउंट आबू जो होता है that gets about the 170 centimetre rainfall. Mount Abu में one centimetre seven, one seventy centimetre rainfall देखने के लिए मिलता है। और सराउंडिंग प्लेन जो होता है उस रीजन पे वहाँ पे 60 टू लेके 80 सेंटीमीटर का रेनफॉल देखने के लिए मिलता है। So this is all about the Arabian Sea branch. अब हम लोग देखते हैं Bay of Bengal branch के बारे में। Bay of Bengal branch is sub divided into two distinct stream. जैसे Arabian sea branch तीन डिस्टिंक्ट स्ट्रीम में बढ़ गया था, यहाँ पे Bay of Bengal branch दो डिस्टिंक्ट स्ट्रीम में बढ़ जाता है। पहला वाला स्ट्रीम जो होता है that crosses Ganga Brahmaputra delta and reaches Meghalaya. Here that the orographic effect results in intense rainfall. Ganga Brahmaputra delta में वो पहुंचता है। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे Bay of Bengal branch ऐसे जाता है, यहाँ से हिमालयन माउंटेन्स के और पूर्वांचल के साथ टकराने के बाद वो ईस्ट से वेस्ट के साइड में डिफ्लेक्ट हो जाता है और इंडस गंगा सॉरी गंगा ब्रह्मपुत्र प्लेन में एंटर करता है, गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा में एंटर करता है और फिर वो, अ, मेघालय में पहुँच जाता है। Bay of Bengal branch का पहला स्ट्रीम क्रॉस करता है गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा को और वो मेघालय में पहुँचता है। वहाँ पे ओरोग्राफिक इफेक्ट की वजह से बहुत ज़्यादा इंटेंस रेनफॉल हमको देखने के लिए मिलता है। हमने देखा था कि चेरापूंजी जो है वो लगभग 1100 सेंटीमीटर का रेनफॉल रिसीव करता है और मौसरम जो होता है वो लगभग 1250 सेंटीमीटर का रेनफॉल रिसीव करता है। That's why Mawsynram is the wettest place over the world. और यहाँ पे मेजर पर्सन इस रेनफॉल का रिसीव होता है जुलाई से लेके अगस्त के टाइम में। मौसरम में बारह, ते-, अभी, अभी प्रेजेंटली 1330 के आसपास रेनफॉल होता है। सॉरी, मौसरम जो है वो 1330 लगभग उतना सी लेवल पे है, उतना सी लेवल हाइटेड है, जस्ट 16 किलोमीटर वेस्ट ऑफ चेरापूंजी, और वहाँ पे 1221 सेंटीमीटर का रेनफॉल देखने के लिए मिलता है। That is highest ever in world. World में सबसे ज़्यादा वेटेस्ट मौसरम है। Both the stations are located in southern slope of Khasi hill, दोनों के दोनों खासी हिल के साउदर्न स्लोप में है। At the northern end of a deep valley running from the south to north, एक डीप वैली जो कि साउथ टू नॉर्थ ऐसे रन करता है उसके नॉर्दर्न एंड में है और खासी हिल्स के सदर्न स्लोप में है। तो ये पहला वाला स्ट्रीम था। इसके, इसको एक फिगर में समझ लेते हैं। इस फिगर में आप समझ सकते हैं, लेकिन ये फिगर थोड़ा उल्टा है। यहाँ पे आपका इंडियन ओशियन है और यहाँ पे आपका इस रीजन पे आपका क्या है, ये नॉर्थ में आपका इंडियन ओशियन है और यहाँ पे आपका क्या है, जो इंडिया का नॉर्दर्न पार्ट है। तो इसीलिए this is the, this is the means inverted image है ये। तो यहाँ से इस तरफ साउथ वेस्ट मानसून इस तरफ से आ रहा है और ये, ये जो खासी हिल है ये उसका सदर्न स्लोप, स्लोप है और ये नॉर्दर्न स्लोप है। तो देखिए यहाँ पे फनलिंग इफेक्ट क्रिएट होता है। जब ये साउथ वेस्ट मानसून बहुत ज़्यादा इसके अंदर घुसते हैं तो एक छोटा सा ओपनिंग होता है बोतल के जैसा, और वहाँ पे बहुत ज़्यादा विंड बहुत स्पीड से गस्टिंग करते हैं इसके अंदर, और उसके बाद यहाँ पे इंटेंस रेनफॉल देखने के लिए मिलता है। This is called funnelling effect. एक फनल की तरह ये काम करता है। अब आगे देखते हैं, ये तो पहला स्ट्रीम था जहाँ पे आपको ज़्यादा रेनफॉल देखने के लिए, के लिए मिला गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा और स्पेशली मेघालय का मौसरम एंड चेरापूंजी में। सेकेंड स्ट्रीम जो होता है Bay of Bengal का, that moves along Himalayan foothill, Himalayan foothill के अलोंग वो मूव करता है, लेकिन वो वेस्ट की तरफ डिफ्लेक्ट हो जाता है एंड वाइड स्प्रेड रेनफॉल करता है इंडस गंगा प्लेन में, मेनली गंगा प्लेन में ज़्यादा रेनफॉल करता है। The rainfall by the stream is characterized by a steady decline, धीरे धीरे करके वो जैसे वेस्ट से, सॉरी ईस्ट से लेके वेस्ट की तरफ जाता है वो धीरे धीरे करके डिक्लाइन होता जाता है in the plain area. So the, the, uh, Tamil coast remains relatively dry during the southwest monsoon because, uh, of rain shadow effect. Tamil Nadu coast में south west monsoon में रेनफॉल नहीं होता है क्योंकि वहाँ पे रेन शेडो इफेक्ट देखने के लिए मिलता है of the Arabian Sea current and Bay of Bengal फ्लो करता है पैरेलली टू द कोस्ट. तो ईस्टर्न घाट के पैरेलली वो पास कर देता है, तो यहाँ पे पैरेलली पास होने के कारण Bay of Bengal branch यहाँ पे रेनफॉल नहीं करा पाता है। और Arabian sea branch का यहाँ पे हमको देखने के लिए मिलता है क्या, रेन शैडो इफेक्ट, मतलब दूसरे साइड में रेनफॉल हो जाता है और ये उसका लीवार्ड साइड में रहता है। So this is all about the south west monsoon of India. यहाँ पे हम लोगों ने South west monsoon का पूरा डिटेल समरी को समझ लिया कि South west monsoon का कैसे दो ब्रांच होता है, उन दोनों ब्रांच में फिर कैसे किसमें तीन स्ट्रीम, किसमें दो स्ट्रीम, Arabian sea में तीन स्ट्रीम है, Bay of Bengal में दो स्ट्रीम है, उन सारे स्ट्रीम्स के बारे में हम लोग यहाँ पे डिस्कस किया। और हम लोगों ने ये भी डिस्कस किया यहाँ पे कि Arabian sea branch जो है वो, वो Bay of Bengal branch से क्यों ज़्यादा स्ट्रॉन्गर है, और ये भी हम लोगों ने डिस्कस किया कि तमिलनाडु कोस्ट में क्यों South west monsoon के द्वारा रेनफॉल नहीं होता है। So this is all about this part. Thanks for thanks for listening and stay updated for the next part. Thank you.